आज एक Historical Decision लिया है सुप्रीम कोर्ट ने, जिसकी बात सब कर रहे हैं। बात करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इस मुद्दे को कभी किसी सरकार ने छुआ नहीं है। मामला article तीन सौ सत्तर का। सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर से article तीन सौ सत्तर हटाने के डिसीजन को बरकरार रखा है। क्या है ये? केंद्र सरकार ने आखिर इसे क्यों Invalid किया था, क्यों निरस्त किया था article तीन सौ सत्तर को? सुप्रीम कोर्ट ने आज क्या कहा और अपना फैसला क्या सुनाया? इस डिसीजन का नतीजा क्या होगा? आज इन सबको आसान तरह से समझेंगे F Y I में सिर्फ ABP live podcast पर। मैं मानसी हूं आपके साथ। सबसे पहले तो जानना यह होगा कि article तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर में लगाने का मतलब क्या था। आसान लफ्जों में कहूं तो ये एक ऐसा आर्टिकल था जिसे भारतीय संविधान में जोड़ा गया था और लागू किया गया था जम्मू कश्मीर में, जो जम्मू कश्मीर को एक स्पेशल राज्य का, स्पेशल स्टेट का दर्जा देता था। यानी कि जम्मू कश्मीर का संविधान अलग था, भारत का संविधान वहां लागू नहीं होता था। कोई अमेंडमेंट भी अगर होगा अगर भारतीय संविधान में तो एक्सेप्ट जम्मू कश्मीर लिखा होता था। जम्मू कश्मीर पहले भारत का हिस्सा नहीं था, इसे शामिल किया गया भारत में और स्पेशल स्टेट का दर्जा दिया गया। लेकिन ये टेम्पररी प्रोविजन था, अस्थाई। article तीन सौ सत्तर डिटेल में आपको बताती हूं आखिर किस तरह के प्रोविजन थे इसमें। इसके चलते जम्मू और कश्मीर के रहने वालों की सिटीजनशिप, प्रॉपर्टी राइट्स और फंडामेंटल राइट्स का कानून बाकी भारत में रहने वाले लोगों से अलग था। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के तहत बाकी किसी भी राज्यों के लोग जम्मू कश्मीर में प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते थे। इनफैक्ट अगर जम्मू कश्मीर की कोई लड़की इस राज्य से अलग किसी और राज्य में जाकर शादी करती है, तब भी शादी के बाद उसको कोई हक नहीं होगा कि वो वहां प्रॉपर्टी खरीद सके इन जम्मू कश्मीर। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट की स्टेट में वित्तीय आपातकाल घोषित करने की पावर नहीं थी यहाँ, मतलब जम्मू कश्मीर की सहमति के बिना इमरजेंसी नहीं लगाई जा सकती थी। जम्मू कश्मीर का अपना अलग कॉन्स्टिट्यूशन, अपना अलग दंड संहिता, अपना अलग झंडा तक था। भारत में बाकी स्टेट्स में विधानसभा का जो ड्यूरेशन होता है वो पांच साल का होता है, लेकिन जम्मू कश्मीर में ये छह साल है। सिचुएशन ये थी कि यहाँ अगर कोई कानून लागू कराना है तो प्रेसिडेंट ही ऑर्डर दे सकता है, वो भी तब जब जम्मू कश्मीर की सरकार राजी होगी। कुल मिला के ये article तीन सौ सत्तर जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य को भारतीय संघ से जोड़ता है। जम्मू कश्मीर का संविधान सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को अपनाया गया और छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी सेवन को लागू हुआ था।
दरअसल अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर के उस वक्त रहे महाराजा हरि सिंह ने भारत के साथ एक विलय पत्र यानी मर्जर लेटर पर साइन किए थे। इसमें कहा गया कि विदेश के मामले, रक्षा और संचार पर जम्मू कश्मीर भारत सरकार को अपनी शक्ति हैंडओवर करेगी। ये कानून जम्मू कश्मीर में करीब सात दशक से चला आ रहा था, लेकिन मामला तब उठा जब पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को भारत के राष्ट्रपति ने एक आदेश जारी करके जम्मू कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन को पावरलेस बना दिया था। इसे संविधान जम्मू और कश्मीर के लिए आवेदन आदेश दो हज़ार उन्नीस सी ओ दो सौ बहत्तर का नाम दिया गया था। फिफ्थ ऑफ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को सेंट्रल गवर्नमेंट ने आर्टिकल तीन सौ सत्तर खत्म कर दिया था। साथ ही राज्य को दो हिस्सों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया था। बीजेपी काफी लंबे समय से इस अनुच्छेद को कश्मीर के भारत के साथ एकीकरण को, यूनिफिकेशन की दिशा में कांटा मान रही थी, तो इसे निरस्त किया गया। लेकिन इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में कुल तेईस याचिकाएं दाखिल हो गईं। पांच जजों की बेंच ने सभी याचिकाओं की एक साथ सुनवाई की। संविधान पीठ में chief justice D Y Chandrachud, justice B R Gavai, justice Suryakant, justice Sanjay Kishan Kaul और जस्टिस संजीव खन्ना शामिल थे। बेंच के सामने लगातार सोलह दिन तक लगी सुनवाई पांच सितंबर को खत्म हुई। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के छियानवे डेज बाद केस पर डिसीजन सुनाया और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन क्या रहा ये भी आपको डिटेल में बताते हैं। article तीन सौ सत्तर के स्टेटस पर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि संविधान का article तीन सौ सत्तर टेम्पररी था। जम्मू कश्मीर में युद्ध की सिचुएशन की वजह से आर्टिकल तीन सौ सत्तर अंतरिम व्यवस्था यानी कि इंटरिम अरेंजमेंट थी। इसे रद्द करने की प्रेसिडेंट की शक्ति अभी भी मौजूद है। सरकार के आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने के निर्णय पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल तीन सौ सत्तर को निरस्त करने के लिए जारी राष्ट्रपति के ऑर्डर को वैध यानी वैलिड मानते हैं। लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाने के डिसीजन की वैधता को भी बरकरार रखते हैं। केंद्र की तरफ से लिए गए हर फैसले को कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती, ये भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा। ऐसा करने से अराजकता फैल सकती है। अगर केंद्र के फैसले से किसी तरह की मुश्किल खड़ी हो रही है तभी इसे चैलेंज दिया जा सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। आगे ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर के पास देश के अन्य स्टेट से अलग कोई भी इंटरनल सोवरेनिटी नहीं है। भारतीय संविधान के सभी प्रावधान जम्मू कश्मीर पर लागू हो सकते हैं। जम्मू कश्मीर के राज्य का दर्जा जल्द से जल्द बहाल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल तीन सौ सत्तर को निरस्त करने के लिए जारी राष्ट्रपति के संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर को वैध मानते हैं। चुनाव आयोग तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव कराए। ये ऑर्डर्स सुप्रीम कोर्ट ने दिए और ये कुछ अहम बातें जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कही आज आर्टिकल तीन सौ सत्तर को निरस्त करने को बरकरार रखते हुए। ये था आज का F I I on A B P live podcast. Video अच्छा लगा हो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर से कीजिए टू एबीपी लाइव पॉडकास्ट। मैं मानसी हूं आपके साथ।